Good evening dear students. जैसे कि आप सभी को पता है कि SSC JE notification out हो गया है आफ्टर अ लॉन्ग टाइम और काफ़ी इंतज़ार के बाद आया है। तो कुछ बच्चों की क्वेरीज थी जो कि हमारी वीडियोस पर भी जो सर मतलब बताया था सर ने कि नोटिफिकेशन के बारे में, उस पर भी मैंने देखा कि कुछ वीडियोस में डाउट आए हुए हैं, तो उन पर भी बात करेंगे। थोड़ा सा और डाउट हैं जो मैं यहाँ पर क्लियर करूँगा आप लोगों के साथ। तो सभी बच्चे प्लीज़ वीडियो को ज़रूर लाइक करें, शेयर कर दें और लाइव आ जाएँगे सभी, ताकि हम जल्द से जल्द स्टार्ट कर सकें अपना टॉपिक। तो मैं थोड़ा सा यहाँ पे डिस्कस करना चाहूँगा पहले आपके साथ एज को लेकर। बहुत ज़्यादा यहाँ पर एक कंफ्यूजन बना हुआ है, तो इसमें बिल्कुल कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है डियर। आप लोगों को बस यही जानना है कि मिनिमम एज जो है, मिनिमम एज वो 18 इयर्स होती है, ठीक है, 18 साल। और मैक्सिमम एज जो है वो डिपार्टमेंट वाइज है, ठीक है। मैक्सिमम एज कहीं पर 30 इयर्स है, ठीक है, और कहीं पर 32 इयर्स है कुछ डिपार्टमेंट में। तो अभी देखेंगे हम कहां कहां है, कहां कहां 30 है, कहां कहां 32 है। ओके, तो अब एक डाउट, हाँ बच्चों के दिमाग में ये जरूर था कि सर कैसे कैलकुलेट करते हैं एज को, ठीक है। तो मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूं। वैसे तो on Google you can check it out, but still अगर आपको नहीं आती है कैलकुलेट करना, जैसे कि उसने कहा है कि 1 जनवरी 2022 से आपको अपनी एज कैलकुलेट करनी है। अब मान लीजिए किसी बच्चे का जो डेट ऑफ बर्थ है वो टेंथ ऑफ फरवरी, 10 फरवरी 1994 है, ठीक है, मान लेते हैं किसी का भी, ठीक है, किसी का भी मान लेते हैं, कोई ऐसा वो नहीं है कि भैया बहुत ही आ, मैं स्ट्रिक्टली कह रहा हूं कि इतना ही, ठीक है, क्योंकि कुछ बच्चों का ये डाउट बना हुआ था लगातार। तो अब इसमें क्या करना है, आपको दोनों डेट ऐसे लिख लेनी है, ठीक है। आपको दोनों डेट इस तरीके से लिखनी है कि करंट डेट तो ऐसे हो जाए और डेट ऑफ बर्थ आपकी नीचे आ जाए उसके। अब देखो ये ईयर जो है करंट से आपका डेट ऑफ बर्थ हमेशा छोटा ही होगा, ऑब्वियस है, लेकिन हो सकता है कि मंथ नीचे बड़ा हो ऊपर छोटा हो, ठीक है। अब आपको इस पूरे में से इसे घटाना है, ठीक है। तो ये तो होता है डे, ये होता है मंथ और ये होता है ईयर, ठीक है। तो क्या अब देखिए ऊपर अगर बड़े हैं सारे तीनों क्वांटिटी, तो नॉर्मली जैसे आप माइनस करते हैं you can do that very easily.
लेकिन अगर ऊपर छोटे हैं, जैसे यहाँ पर देखिए टेन है, नीचे ऊपर वन है, तो यहाँ पर माइनस में तो आंसर आएगा नहीं ना। तो क्या करते हैं, इसे कैलकुलेट करने के लिए आपको करना क्या होता है, सबसे पहले यहाँ पे इसको बड़ा बना लीजिए, वन को। वन को बड़ा बनाने के लिए क्या करेंगे, मंथ का एक कैरी इधर ले लेते हैं, मंथ का वन मंथ इधर एक कैरी ले लीजिए, ठीक है। तो अब एक मंथ में आपके तीस दिन भी हो सकते हैं, इकतीस भी और सत्ताईस भी और अट्ठाईस भी, है ना। तो आप इकतीस ही लेंगे हमेशा। तो थर्टी फर्स्ट जैसे आप इकतीस दिन लेंगे बच्चों, और वो इकतीस दिन आके यहाँ पर ऐड करेंगे तो वो थर्टी टू हो जाएगा। कितना हो जाएगा बच्चों, थर्टी टू। और यहाँ पर ये जो आपका वन मंथ था ये आपका हट जाएगा, यहाँ जीरो हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पर जीरो हो जाएगा। अब यहाँ पे भी छोटा है ऊपर, नीचे बड़ा है, तो आप एक काम करें, वन ईयर इधर से कैरी ले लीजिए, वन ईयर, ठीक है। अब एक ईयर में कितने महीने होते हैं, बारह, ठीक है। तो जब मंथ से डे में हमने कैरी लिया तो वन थर्टी वन डेज आपके वो काउंट हुए। लेकिन जब एक ईयर से हम एक ईयर पूरा कैरी लेंगे तो वो मंथ में आकर कितना हो जाएगा बच्चों, बारह महीना, बारह महीना, तो वो बारह महीना हो जाएगा। लेकिन क्योंकि एक साल हमने इसमें से कम कर दिया तो हमें एक साल यहाँ पे भी कम करना पड़ेगा। तो मेरा यहाँ पर अब दो हज़ार इक्कीस आ जाएगा। बस अब सिंपली इसे घटा दीजिए, सिंपली इसे घटा दीजिए। यहाँ से कैरी लेंगे, ग्यारह में से चार गए सात, यहाँ पर बचा एक, एक में फिर कैरी लिया, ग्यारह में से नौ गए दो। अब यहाँ पर नौ बचा होगा तो ये आपका जीरो आ जाएगा, यहाँ वन बचा होगा, यहाँ नाइन, तो ये जीरो आ जाएगा। यहाँ पर बारह में से दो जाएँगे दस, और यहाँ पर बत्तीस में से दस जाएँगे तो बाईस। तो एक्चुअली जिस बच्चे का बर्थडे टेंथ ऑफ फरवरी 94 को है, उसकी एज, उसकी एज एक एक दो हजार बाईस तक जो है वो सत्ताईस साल, ठीक है, दस महीने और बाईस दिन होगी। बस ऐसे कैलकुलेट कर लीजिएगा, आपको एग्जैक्टली पता चल जाएगा। आना भी चाहिए ये काम तो सभी को आना चाहिए बच्चों, ठीक है, सभी को आना चाहिए, क्योंकि ऐसा है ना कि ये तो बहुत कॉमन सी चीज है, ठीक है। अच्छा, तो एज कैसे कैलकुलेट होगी ये मैंने बता दिया। अब एज कहां कहां कितनी है इसको अगर मैं देखें, ठीक है, तो उससे पहले कुछ इंपॉर्टेंट चीज मैं भी आपके साथ बता दूँ। एक तो ये बच्चों कि आप जो अपना फॉर्म भरें, प्लीज अपना जो भी फॉर्म भरें आप उस फॉर्म में याद रखिएगा, आ, गलती ना हो, बिल्कुल सही भरिएगा, गलती नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अगर गलती हुई तो आप ये मान के चलिए कि सीधा सीधा आपके पहली गलती को ठीक करने में दो सौ रुपए लगेंगे, और अगर फिर गलती कर दी आप लोगों ने तो पांच सौ रुपए लगेंगे। तो यानी कि जो एप्लीकेशन फी है फॉर्म की हंड्रेड रुपीज, ठीक है, उससे ज्यादा तो आप करेक्शन में दे देंगे, तो पहली बार में ही बिल्कुल करेक्ट भरिएगा। करेक्ट में क्या क्या, आपका नाम बिल्कुल सही होना चाहिए, आपकी डिग्री या डिप्लोमा जो है उसकी डिटेल बिल्कुल सही होनी चाहिए, आपके फादर का नेम बिल्कुल सही, एड्रेस बिल्कुल सही होना चाहिए, क्योंकि at the time of verification अगर गलत चीज जो है, जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है ना, तो गलत चीज वो वेरीफाई नहीं करते, ठीक है। अभी अभी प्रिय प्रियदर्शी अभी बात करेंगे इस बारे में भी भाई, डोंट वरी, ठीक है। हाँ, तो आ, क्या होगा कि वहाँ पर आप देखेंगे कि वहाँ पे डॉक्यूमेंट अगर वेरीफाई नहीं हो पाया आपके फॉर्म भरने से, आपके एडमिट कार्ड से, आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट, तो एक्सेप्ट नहीं किया जाता, फिर एक्सेप्ट नहीं किया जाता, ठीक है। ऑफलाइन फीस अगर आपको भरनी है या ऑनलाइन फीस भरनी है तो तीन तारीख से पहले पहले भर दीजिएगा, तीन थर्ड ऑफ सितंबर से, ये भी इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है। ओके, चलिए अब आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं कि और क्या-क्या बच्चों को कंफ्यूजन है। बच्चों को आप याद रखना, आपकी पोस्ट ये दी गई है, यानी कि जब आपको आफ्टर सक्सेसफुल कंपटीशन आप सेलेक्ट हो जाएँगे तो आपकी पोस्ट ये रहेगी, तो इसमें भी आप लोगों को कोई भी किसी भी तरह का कोई डाउट नहीं होना चाहिए, ठीक है, नहीं होना चाहिए। रिजर्वेशन कैटेगरी एज के लिए अलग है, कास्ट सर्टिफिकेट जितने भी या जितने भी डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट लगेंगे वो सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट के थ्रू ही जो होते हैं वही लगेंगे बच्चों, वही लगेंगे, ठीक है। ओके, अब आपका याद रखिएगा कि कुछ वैकेंसीज ऐसी हैं जिनमें एक्सपीरियंस भी मांगा गया है, ठीक है। आइए देखते हैं वो कौन-कौन सी वैकेंसीज हैं। तो वैकेंसी में प्लीज आप नोट कर लीजिएगा, आपसे, अ, वो भी मांगा गया है डियर, अ, कि कहाँ पर आपको, अ, अ, एक्सपीरियंस चाहिए, ठीक है। तो ये देखिए, जैसे बीआरओ की जितनी भी पोस्ट है डियर, वहाँ पर आप देखेंगे थर्टी इयर्स आपकी एज होनी चाहिए, तो कहीं थर्टी ईयर है, जबकि, जबकि सेंट्रल पब्लिक सीपीडब्ल्यूडी जो होता है वहाँ पर थर्टी टू इयर्स होती है, ठीक है। ओके, वाटर जो आपका पावर रिसर्च सेंटर है वहाँ पे थर्टी इयर्स, ठीक है, आप देख सकते हैं। इसी तरीके से ये जो आपका सेंट्रल वाटर कमीशन है, इसे ध्यान से देखिए, यहाँ पर भी थर्टी टू इयर्स की आपकी एज है। तो ये दो डिपार्टमेंट ऐसे हैं, बीआरओ एंड सीडब्ल्यूसी, जहाँ पर thirty two year maximum age है, मिनिमम सब में एटीन इयर्स है। तो ये डाउट दिमाग से बिल्कुल निकाल दीजिएगा आप लोग कि कुछ अलग कहीं पर कुछ लिखा होगा, ठीक है। एज कैलकुलेट करना इसी डेट से मैंने आपको सिखा दिया है कैसे। तो अगर किसी बच्चों को डाउट है कि वो मेरा डेट, मेरा बर्थडे इस दिन पड़ता है तो आ, वो मैं भर सकता हूँ फॉर्म या नहीं, तो आप यहाँ पे देख लीजिएगा। अपीयरिंग स्टूडेंट के बारे में भी मेरे पास एक क्वेश्चन आया था कि अपीयरिंग स्टूडेंट्स जो है क्या फॉर्म भर सकते हैं।
तो एक्चुअली जो फोर्थ ईयर बीटेक में है या थर्ड ईयर डिप्लोमा में है, वो फॉर्म तो भर सकते हैं, उनका एडमिट कार्ड भी आएगा, लेकिन उनको पोस्ट नहीं मिलेगी, क्योंकि आपको सितंबर ट्वेंटी, आपको सितंबर तक, इस साल के सितंबर तक आपकी डिग्री कंप्लीट हो जानी चाहिए। तो जिसकी डिग्री कंप्लीट हो रही है वही आगे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा, ठीक है। वैसे फॉर एक्सपीरियंस जो अपीयरिंग स्टूडेंट है वो भर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, भरा जाएगा फॉर्म, ठीक है। अच्छी बात है अगर भरते हैं, क्योंकि एक्सपीरियंस भी होना चाहिए ना, थोड़ा बहुत तो एक्सपीरियंस होना चाहिए। ओके, ठीक है, चलिए अब ये एज जो है आपकी यहाँ दे दी गई है और रिलैक्सेशन आपको यहाँ दे दिया गया है। जैसे एस सी एस टी के लिए फाइव इयर्स है, ओबीसी के लिए थ्री इयर्स, ठीक है। तो ये तो सबका सेम ही रहता है सेंट्रल गवर्नमेंट में, किसी का भी कोई अलग नहीं होता, किसी का भी कोई अलग नहीं होता है। ओके, आ, एक मेरे पास ये बड़ी क्वेरी आ रही है हमारी वीडियो में कि सर क्या प्रोडक्शन के स्टूडेंट्स भर सकते हैं। देखिए पिछले कुछ प्रीवियस ईयर्स में मैंने जो रिसर्च करी है और बच्चों से पूछा है, तो कुछ प्रोडक्शन के बच्चों ने ये भरा भी है फॉर्म, ठीक है। तो प्रोडक्शन इंजीनियरिंग के जो स्टूडेंट्स हैं वो भर सकते हैं। बहुत ही जल्द राहुल सर आप लोगों के लिए फॉर्म भरने की एक वीडियो रिकॉर्ड करके आप लोगों को दे देंगे, फॉर्म कैसे भरना है, क्या-क्या ऑप्शन आ सकते हैं। बाकी इसी नोटिफिकेशन में नीचे बिल्कुल आप नोटिस करेंगे कि एक फॉर्म का परफॉर्मा दिया गया है, तो उसे जरूर पढ़ लीजिएगा, उसे जरूर पढ़ लीजिएगा आप, ठीक है। हाँ जरूर पढ़ लीजिएगा बच्चों, ठीक, ओके। अब कुछ बच्चे कह रहे थे हमारे से कि सर ये बताइए कि क्या हम जैसे कि Lateral Entry के हैं, यानी कि कुछ बच्चे ऐसे हैं डिप्लोमा में, अ, जो कि, अ, अ, आपका सीधा उसमें पहुँचे हैं, अ, सेकंड ईयर ऑफ डिप्लोमा में, फर्स्ट ईयर लैप्स हो जाता है बिकॉज ऑफ ट्वेल्थ। इसी तरीके से कुछ बच्चे बीटेक के भी ऐसे हैं जो डिप्लोमा के बाद सीधा बीटेक में आ रहे हैं। तो याद रखना Lateral Entry, अगर डिप्लोमा में आप Lateral Entry है, यानी कि ट्वेल्थ के बाद सीधा आपने सेकंड ईयर डिप्लोमा में किया तो आप भी भर सकते हैं फॉर्म, Lateral Entry भी फॉर्म भर सकता है। अब उसका रीजन क्या है, ठीक है, हाँ उसका रीजन यह है बच्चों कि डिप्लोमा आपका कैलकुलेट होगा वो, तो Lateral Entry के जो बच्चे हैं जैसे कि बीटेक वाले, ठीक है, तो भर सकते हैं। लेकिन हाँ, लेकिन जहाँ आप देखिए, जैसे यहाँ पर मैं आपको एक चीज दिखा दूँ कि, अ, बीटेक के जो Lateral Entry है, बीटेक वालों का साथ क्या होता है बच्चों, बीटेक वाले क्या करते हैं कि थ्री ईयर आपका बीटेक कंप्लीट करते हैं, ठीक है, थ्री ईयर आफ्टर डिप्लोमा, तो डिप्लोमा प्लस थ्री ईयर बीटेक, ये आपका एक सीधा सा कैलकुलेशन होती है, ठीक है, तो वो तो फॉर्म भर सकते हैं क्योंकि यहाँ पे सिर्फ डिग्री मांगी गई है, डिग्री, तो डिग्री आपके पास है, ठीक है, diploma plus 3 year of BTech, तो ये डिग्री आपकी कंप्लीट होगी। लेकिन डिप्लोमा के जो आपके ट्वेल्थ के बाद सीधा सेकंड ईयर में एडमिशन ले लेते हैं तो वहाँ पे समस्या आएगी, क्योंकि 3 इयर्स डिप्लोमा मांगा गया है, 3 इयर्स, यानी कि डिप्लोमा के 3 साल कंप्लीट होने चाहिए, ऐसा डिग्री में नहीं कहा गया है, क्योंकि इसके लिए मिनिमम Qualification तो आपको पता ही है डिप्लोमा है, तो डिप्लोमा कंप्लीट होना चाहिए 3 ईयर। बाकी ट्वेल्थ के बाद, ट्वेल्थ के बाद अगर आप नोटिस करेंगे कि आप सेकेंड ईयर ऑफ डिप्लोमा में हैं तो आप भरेंगे तो वहाँ प्रॉब्लम हो जाएगी, वो आप नहीं भर सकते, क्योंकि यहाँ पर 3 ईयर साफ-साफ लिखा है। तो जहाँ 3 ईयर साफ-साफ लिखा हो सकता है, वहाँ पे डिप्लोमा वाले जिन्होंने डायरेक्ट सेकंड ईयर में एडमिशन लिया तो वो इस फॉर्म को नहीं भर सकते। बट बीटेक वालों के लिए ये सही है क्योंकि वो 3 साल का डिप्लोमा करके आता है बच्चा। ओके, हाँ, तो डिग्री वहाँ पे जो है ना डिसकंटिन्यू मानी जाती है, ये प्रॉब्लम होती है। ओके, आगे बढ़ते हैं। अ, कुछ बच्चों का जो क्वेश्चन था वो ये था कि, अ, अब देखिए कुछ पोस्ट आपकी इलेक्ट्रिकल Mechanical दोनों के लिए हैं, नोटिस कीजिएगा, इलेक्ट्रिकल Mechanical, तो यहाँ पे याद रखना सारे इलेक्ट्रिकल के भी रखे जा सकते हैं बेस्ड ऑन कट ऑफ, सारे Mechanical के भी रखे जा सकते हैं बेस्ड ऑन कट ऑफ, और मिक्स तो रखे ही जाते हैं, ठीक है। तो ऐसा करते नहीं है कि सारे इलेक्ट्रिकल के या सारे Mechanical के रख लेते हैं, बल्कि कोशिश ये करते हैं कि दोनों के मिक्स रखे जा सके, तो कट ऑफ के अकॉर्डिंग हो जाता है, ठीक है, कट ऑफ के अकॉर्डिंग ये चीज एडजस्ट हो जाती है। ओके, अब कुछ बच्चे कह रहे थे कि सर जहाँ पर सिर्फ डिप्लोमा लिखा है कि तो क्या वहाँ डिग्री वाले अप्लाई कर सकते हैं? नहीं, जहाँ पर सिर्फ डिप्लोमा लिखा है वहाँ पर बीटेक वाले अप्लाई नहीं कर सकते, तो यहाँ डिप्लोमा वालों को एक एडवांटेज मिल जाता है। बहुत सारी वैकेंसीज ऐसी है जहाँ पे सिर्फ डिप्लोमा लिखा है, वहाँ पे बीटेक मतलब डिग्री नहीं लिखी है, तो डिप्लोमा वाले ही यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, डिग्री वाले अप्लाई नहीं कर सकते, याद रखिएगा। ओके, सीपीडब्ल्यूडी में Mechanical डिप्लोमा वाले भी आपके एलिजिबल हैं, नोटिस कीजिएगा सीपीडब्ल्यूडी में, ठीक है। हाँ, सीपीडब्ल्यूडी में सिविल की अलग वैकेंसी निकलती है डिप्लोमा वालों की, और इलेक्ट्रिकल की अलग निकलती है, ठीक है। अब Mechanical की जहाँ पर अगर है तो ठीक है, अदरवाइज नहीं। अब जैसे यहाँ पर लिखा है, अ, डिप्लोमा, ये देखिए जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल सीपीडब्ल्यूडी। अब पोस्ट आपकी ये है, सीपीडब्ल्यूडी में Mechanical की कोई पोस्ट नहीं है, लेकिन इलेक्ट्रिकल की पोस्ट है, लेकिन इस इलेक्ट्रिकल के लिए इलेक्ट्रिकल और Mechanical दोनों एलिजिबल है। यहाँ से ध्यान से देखिए, डिप्लोमा मांगा जा रहा है इलेक्ट्रिकल और Mechanical किसी एक डिग्री में, और लिखा है बच्चों और, और नोटिस कीजिएगा, या तो आप इलेक्ट्रिकल से डिप्लोमा हो या आप आ, क्या कह रहे हैं कि आप Mechanical से डिप्लोमा, ठीक है। इसी तरीके से central water power research station में सिविल की बिल्कुल अलग वैकेंसी निकलती है, यहाँ पर आप देख रहे हैं, और इलेक्ट्रिकल के लिए सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रिकल का डिप्लोमा मांगा गया है। तो आप बस ये पढ़िए ये क्या लिखा है, आप मेरी बात भी मत सुनिए, आप किसी और की भी बात मत सुनिए, आप सिर्फ ये पढ़िए। जैसे अब यहाँ लिखा है सेंट्रल वाटर रिसर्च, इसमें Mechanical और इलेक्ट्रिकल की सेपरेट वैकेंसी है जो फिक्स होंगी। For example X vacancy electrical की है, वाई वैकेंसी आपकी Mechanical की है और जेड वैकेंसी सिविल की है। तो इन तीनों वैकेंसीज पर सिर्फ इन्हीं ब्रांच के बच्चे रखे जाएँगे। ऐसा नहीं है कि जहाँ पे मिक्स है, जैसे यहाँ पर इलेक्ट्रिकल के बच्चे भी रखे जा सकते हैं, Mechanical के भी रखे जा सकते हैं। ओके, तो जहाँ पे एक ही कॉलम में दो ब्रांच मेंशन हो गए, इलेक्ट्रिकल एंड Mechanical, वहाँ पर दोनों में से किसी के भी बच्चे, किसी भी ब्रांच के बच्चे वहाँ पर रखे जा सकते हैं, ठीक है। ओके, ठीक है, इस तो इन्हें आप ध्यान से देखिए, कोई भी डाउट नहीं रहना चाहिए आपका कहाँ पर डिग्री। अब देखिए जहाँ डिग्री भी चल सकती है वहाँ पर डिग्री को भी मेंशन कर दिया। जैसे यह है सीडब्ल्यूसी जूनियर इंजीनियर सिविल में डिग्री भी चलेगी और डिप्लोमा भी चलेगा सिविल इंजीनियरिंग का, ठीक है। इसी तरीके से Mechanical सीडब्ल्यूसी के लिए इसमें डिग्री और डिप्लोमा दोनों चलेंगे। तो साफ-साफ मेंशन है, बिल्कुल कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है कि कुछ अलग है, ठीक है, बिल्कुल आपको ऐसी करना है, ठीक है बेटा। पेपर तो दो ही शिफ्ट में या तीन शिफ्ट में जो होने होते हैं हो जाते हैं। उसके बाद कट ऑफ बेस्ड पर, जिसके लिए मैं बहुत जल्द आप लोगों के लिए वीडियो लेकर आऊँगा, उसमें हम ये भी डिस्कस करेंगे कि डिपार्टमेंट वाइज कट ऑफ कितनी जाती है, इसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो पेपर तो जो होना है वो तो बेसिक वही होना है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर भी आपका एक्सपीरियंस मांगा गया है, जहाँ एक्सपीरियंस मांगा गया है ना डियर, वहाँ देना पड़ेगा। जहाँ एक्सपीरियंस मांगा गया वहाँ देना पड़ेगा, जहाँ नहीं मांगा गया है वहाँ नहीं देना। तो अगर किसी स्टूडेंट को है ही एक्सपीरियंस डिप्लोमा के बाद, याद रखना डिग्री वालों को जहाँ पर एक्सपीरियंस मांगा गया है, डिग्री वालों के लिए नहीं है वो एक्सपीरियंस, वो सिर्फ और सिर्फ डिप्लोमा वालों के लिए है एक्सपीरियंस। जैसे बीआरओ में मांगा गया है, ठीक है, सीपीडब्ल्यूडी में और आपका क्वालिटी में भी मांगा गया है, ठीक है, नेवल डिपार्टमेंट कहते हैं इसे, ओके, ठीक है। तो ये आपके हो गए। तो इन सबको आप ध्यान से देख लीजिएगा, जो लिखा है अगर आप उसे फॉलो मतलब क्वालिफाई कर रहे होंगे तभी आप जो है उस पोस्ट के लिए एलिजिबल होंगे। That's it. ये पंद्रह आपके, अ, वो हैं, अ, क्या कहते हैं उसे, डिपार्ट, पंद्रह नहीं सोलह होंगे, बल्कि सोलह नहीं काफी है, नीचे <coughs> नीचे तक है, लक्षद्वीप वाला भी अच्छा, ठीक है, ठीक है। तो जहाँ पर जो मांगा गया आपको वही देना है। कुछ ऐसी वैकेंसी है जो सिर्फ इलेक्ट्रिकल के लिए भी होंगी, तो वहाँ पर आप नोटिस कीजिए डिप्लोमा इन इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग मांगा गया होगा बस। अच्छा, एक बच्चे का क्वेश्चन ये भी था वीडियो में कि सर रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी का क्या मतलब है? तो रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी दो संस्थाओं से हो सकती है, या तो एआईसीटीई ठीक है, एआईसीटी, ये आपका स्टेट का जो पॉलिटेक्निक संघ होता है, ठीक है, वो स्टेट, स्टेट में जो भी आपका पॉलिटेक्निक संघ है वहां पर, करेक्ट, और आपका या फिर यूजीसी, यूजीसी, ठीक है, ये सब आपके गवर्नमेंट के भैया वो है इंस्टीट्यूशंस हैं, इनसे मान्यता प्राप्त जितने भी स्कूल हैं वो आपके यहां पर एलिजिबल होंगे, ठीक है। हाँ, इसमें भी एक बच्चे का डाउट आ गया था कि सर ये क्या है रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट, तो रिकॉग्नाइज मतलब वो मान्यता प्राप्त कॉलेज होना चाहिए आपका, मान्यता प्राप्त कॉलेज होना चाहिए। ओके, चलिए वैकेंसी के बारे में अगर मैं थो-, बताऊं, थोड़ा सा आपको बता देता हूं मैं वैकेंसी कि ल-, अ, वैकेंसी जो है डियर वो <coughs> 2020 की अगर मैं बात करूं, अ, 2020, ठीक है, तो 2020 में लगभग लगभग 800 सवा आठ सौ के आसपास वैकेंसी थी। अप्रोक्सीमेट बता रहा हूं बेटा, एग्जैक्टली तो मेरे भी याद नहीं है, ठीक है। 2019 में वैकेंसी लगभग 1200 के आसपास थी और 2018 की अगर मैं बात करूं तो वैकेंसी करीब, अ, 1900 के आसपास की थी, मतलब प्लस माइनस हो सकता है, एग्जैक्टली मुझे याद नहीं। तो अब अगर आप देख रहे हैं कि 20 के बाद ये फॉर्म आया नहीं, ठीक है, तो मेरे हिसाब से कम से कम, कम से कम बच्चों 1200 से 1500 के बीच वैकेंसी तो आएगी ही आएगी, ठीक है, जिसमें से करीब करीब 450 वैकेंसी के आसपास Mechanical की आ जाएंगी। तो अगर आप Mechanical के स्टूडेंट हैं, जैसे हमारे, अ, चैनल पे Mechanical के ही बच्चे देखते हैं, तो Mechanical के बच्चों के लिए बताना चाहूंगा कि लगभग लगभग अप्रोक्सीमेटली अनुमान है, एग्जैक्टली नहीं है, Tentative Vacancies ये बताएंगे, 350 से 450 वैकेंसी Mechanical की शायद हो। अच्छे की उम्मीद ही करते हैं भैया, बाकी तो सब सरकार के हाथ में है, वो क्या कर दे, किस वक्त कैसा कर दे, ठीक है। तो ये आपका हो गया, ठीक है। तो आ-, अभी हमने इस वीडियो में बात कर ली है कि एज को लेकर जो कंफ्यूजन था उसके बारे में मैंने आप लोगों से बात करी। इसके अलावा मैंने Tentative Vacancy भी आपको एक तरह से बता दी Mechanical के लिए कि भैया Mechanical के लिए इतनी वैकेंसी तो रहनी ही चाहिए, अगर इतनी आती है 1200 से 1500, मिनिमम 1200 मैक्सिमम 1500, इससे ज्यादा आ जाए वेरी वेरी गुड भैया, ठीक है। लेकिन आपको हर वर्स्ट के लिए तैयार रहना चाहिए, हर बुरी खबर के लिए तैयार रहना चाहिए मेंटली। ओके, <clears throat> हाँ बिल्कुल नितिन, कोशिश भाई, दुआ दुआ करो भाई, दुआ ही की जा सकती है, ठीक है। हाँ ठीक है, क्योंकि 2-3 साल, ये जो 2 साल का गैप हुआ है उसकी वजह से मैं बता रहा हूं। वैसे तो वैकेंसी इतनी थी 800 के आसपास, लेकिन शायद, शायद थोड़ी सी बढ़ा के देंगे, क्योंकि एक तरह का बैकलॉग भी लग गया है, जो पिछले साल भरी जानी थी वैकेंसीज वो नहीं भर पाए हैं वो एग्जैक्टली। ओके, फिर भी चलिए देखते हैं बाकी क्या होता है क्या नहीं। आशीष बिट, सस्ता कोर्स, भैया सस्ता कोर्स क्या है, एक ही कोर्स चल रहा है SSC JE का लाइव कोर्स है हमारी ऐप पे, वो आप देख लीजिए, वो आप ले लीजिएगा, ठीक है।
बाकी आ, मैंने आपको हमारी जो नोटिफिकेशन की वीडियो थी उसके ऊपर भी काफी डाउट आप लोगों के क्लियर कर दिए मैंने, ठीक है। एक डाउट बड़ा ही मैंने आपको बता दिया, प्रोडक्शन इंजीनियर जो है वो फॉर्म भर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर के जो मतलब भरा है जिन बच्चों ने, उन्हीं से थोड़ा सा पूछ के मैंने आप लोगों को इस साथ ये बात डिस्कस की है। बाकी एग्जैक्टली अगर mechanical engineering होती है, क्योंकि प्रोडक्शन इंजीनियर को भी Mechanical माना जा सकता है, ठीक है, इस वजह से भर सकते हैं। तो अगर आप डाउट में है थोड़ा कि नहीं भर सकते तो प्लीज देख लीजिएगा। प्रोडक्शन इंजीनियर एलिजिबल, हाँ गौतम मैं वही बता रहा हूं कि प्रोडक्शन इंजीनियर भी जो है वो भर दीजिए, क्योंकि कुछ प्रीवियस ईयर्स में देखा गया है कि प्रोडक्शन इंजीनियर्स ने भरा है, क्योंकि ये नोटिफिकेशन पहले भी ऐसी आता था, Mechanical की बात होती थी लेकिन प्रोडक्शन इंजीनियर्स ने भरा है फॉर्म, उनका एडमिट कार्ड आया, उन्होंने एग्जाम भी दिया है। सर आप मटेरियल साइंस को यूट्यूब पर आ, भी करा दीजिए। बेटा कराऊंगा मैं, देखो क्वेश्चन प्रैक्टिस तो डेफिनेटली कराऊंगा। सैफ कह रहे हैं सर इलेक्ट्रिकल में कितना सीट, देखो सबसे ज्यादा सीट सिविल में जाएगा बेटा, ये टोटल सीट मान के चलो 1200 से 1500, ठीक है, सबसे ज्यादा सीट जो जाएगा वो सिविल में जाएगा, उसके बाद फिर Mechanical, और सबसे कम इलेक्ट्रिकल में रहेगा। तो इलेक्ट्रिकल में 200 के आसपास, 200 से 300 के बीच वैकेंसी रहने का अनुमान है डियर। ओके, हाँ, तो अगर कोई आपकी क्वेरी है आप अभी पूछ सकते हैं मुझसे। Mechanical का, Mechanical का बताया बेटा, Mechanical का ही बताया ज्यादातर चीजें। मिनिमम एज मैं फिर से बता रहा हूं 18 इयर्स है, 18 साल। एज कैसे कैलकुलेट करते हैं वीडियो के शुरू में ही सबसे पहले यही समझा दिया मैंने। वैसे तो आप गूगल पे चेक कर सकते हैं कि my birthday is on this date, what is the age, what is the, what is mine age as today, आज के दिन मेरी uh, जो है एज कितनी है। टोटल सीट प्रियदर्शी मैंने आपको बता दी है, ठीक है। ओके सर, Mechanical ऑटोमोबाइल वाले एलिजिबल, बेटा ऑटोमोबाइल के बारे में ऐसा कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं मिली है कि वो एलिजिबल हैं, क्योंकि ना तो किसी ने भरा है और ना ही प्रीवियस ईयर में हमने देखा है कि भरा है। ऑटोमोबाइल के बच्चे SSC JE का फॉर्म कभी नहीं भरते, उसका रीजन यही है कि शायद वो एलिजिबल नहीं है। ठीक है संजय सर, मेरा diploma and three year experience है ऑटोमोबाइल सेक्टर में, तो हाँ बिल्कुल एक्सपीरियंस जिसे है वो तो अपना एक्सपीरियंस डालेगा भैया, वो बीआरओ में भी एलिजिबल हो जाएंगे, एक्सपीरियंस डालेंगे। एज कैलकुलेटर टाइप करके गूगल में आ जाता है, हाँ बिल्कुल वो भी आ जाता है, ठीक है। दो पोस्ट पे अप्लाई कर सकते हैं ऐसा जिसका डिप्लोमा और डिग्री दोनों हो। देखो बेटा दो पोस्ट पे नहीं, क्योंकि आपका फॉर्म एक ही नाम से जाएगा, ठीक है, तो मिनिमम Qualification डिप्लोमा है, ठीक है। आप किसी के पास डिप्लोमा नहीं है तो डिग्री बेस पे कुछ ही वैकेंसीज हैं जो आप भर सकते हैं। अब आफ्टर द रिजल्ट जो कट ऑफ आएगा उसके हिसाब से डिपार्टमेंट बढ़ते हैं इसमें, ठीक है। सीबीटी वन सीबीटी टू दोनों का तैयारी होगा ऐप पर, हाँ बिल्कुल बेटा, टेक्निकल का तैयारी होता है make it easy पे। रणधीर मैं आपको बता रहा हूं टेक्निकल।
ठीक है सर, जहाँ पे डिप्लोमा इन Mechanical है उसे डिप्लोमा Lateral Entry एलिजिबल है। देखो बेटा, डिप्लोमा Lateral Entry मैंने बताया तीन साल का डिप्लोमा कंप्लीट होना चाहिए। इसके बाद अगर आपने बीटेक किया है Lateral Entry से तो वो तो एलिजिबल है, लेकिन ट्वेल्थ के बाद अगर डिप्लोमा किया है तो उनका तीन साल का डिप्लोमा नहीं माना जाता, उनका दो साल का डिप्लोमा माना जाता है। दो साल का अप्रेंटिसशिप काउंट नहीं होगी, अप्रेंटिसशिप काउंट नहीं होगी, ये मैं आपको बता दूँ, ये इसमें लिखा हुआ भी है, ये इसमें बेटा लिखा हुआ भी है, आपको देखें अगर आप यही देख लीजिए, यही लिखा हुआ है ये, ठीक है। अप्रेंटिसशिप का मैं आपको बता देता हूं, ये देखिए यहां पर ये साफ-साफ लिखा है, ये लिखा है बच्चों, ध्यान से देखिएगा, internship, internship training, research experience etcetera gained in the course of acquiring an educational qualification will not be counted as experience. बस आपको ये समझ लेना है। कोर्स बहुत दिन से शुरू हो चुका है, क-, दो तीन सब्जेक्ट हो भी चुके हैं, तीन चार सब्जेक्ट हो चुके हैं, ठीक है। हमारी ऐप पे जाइए, make it easy live classes करके ऐप है हमारी, वहाँ पर आप कोर्स परसे-, परचेज कर सकते हैं। मैं कोर्स के बारे में बताने नहीं आता बेटा यहाँ, कोर्स के लिए आप हमारी ऐप डाउनलोड करके देख लीजिए, उसमें मिल जाएगी सारी। Make it easy live classes नाम से ऐप है, कितने का है कितना नहीं फ्रैंकली बताऊँ तो मुझे पता भी नहीं होता। सर जिन्होंने डिप्लोमा प्लस बीटेक किया है वो अभी फॉर्म फिलअप में दोनों Qualification मेंशन करेंगे, आई थिंक डिपार्टमेंट तो मेंस निकलने के बाद होगा। हाँ बिल्कुल, नहीं डिप्लोमा, हाँ बिल्कुल डिप्लोमा बीटेक किया है तो दोनों Qualification मेंशन करेंगे। एक बच्चा मेरे से ये भी पूछा था कि सर बीटेक के बाद अगर हायर Qualification है क्या उसे भी मेंशन कर सकते हैं? नहीं, उसकी जरूरत नहीं है, यहाँ डिप्लोमा और बीटेक की बात होती है बस। Okay okay sir, OBC certificate याद रखना, OBC certificate, age, age relaxation, relaxation के जितने सर्टिफिकेट हैं, डिसेबिलिटी के जितने सर्टिफिकेट हैं, वो सब सेंट्रल गवर्नमेंट के ही मान्य होंगे, सेंट्रल गवर्नमेंट के भी ही मान्य होंगे। सर SSC JE का बैच के बारे में बताएँ सर। गौतम देखो ऐसा है, SSC JE का बैच मैं आपको क्लियरली बता रहा हूं चल रहा है, live classes चल रही है पोर्टल में, ठीक है, और SSC JE के प्रीवियस ईयर यूट्यूब पे सॉल्व कराए जा रहे हैं साथ साथ, ठीक है। तो हमारी ऐप डाउनलोड कीजिए या वेबसाइट पे जाइए, आपको मिल जाएगा हमारा कोर्स, कोई समस्या नहीं है, ठीक है। अ, तो उसमें चल रहा है। थर्मल पोर्शन पे ज्यादा से ज्यादा ध्यान देना, मैंने आपको बताया भी था। प्रोडक्शन के लिए क्या रणनीति आपको अपनानी है वो भी मैं आपको बता चुका हूं, ठीक है। तो I hope मैंने लगभग सभी तरह की क्वेरीज ले ली हैं। अगर इसके बाद भी आपकी कोई क्वेरी है तो प्लीज इसी वीडियो में मेंशन करें, कमेंट करके, उसका भी समाधान निकाला जाएगा, उसके बारे में भी आप लोगों को समझाया जाएगा। हाउ टू फिल फॉर्म पर कल एक वीडियो पक्का आ जाएगी शक्तिमान, ठीक है, आप तो शक्तिमान हो वैसे भी, ठीक है। <clears throat> ईडब्ल्यूएस भी सेंट्रल लेवल का बनेगा, हाँ बेटा ईडब्ल्यूएस भी बिल्कुल बिल्कुल। देखिए सेंट्रल गवर्नमेंट में सेंट्रल का ही सर्टिफिकेट मान्य माने जाते हैं ज्यादातर, ठीक है, हाँ याद रखिएगा। ओके, कोई और अगर डाउट हो तो प्लीज आप मेंशन जरूर कीजिएगा। कोई अगर मेरी बताई हुई बात गलत साबित हो तो ऐसा मत सोचिएगा कि मुझे नहीं पता, कंफ्यूजन सबको रहता है क्योंकि फॉर्म में फुल डिटेल नहीं होती, पास्ट एक्सपीरियंस से कुछ चीजें हम लाते हैं। ओके, और हर छोटी बात के लिए मैं आप लोगों के लिए वीडियो नहीं ला रहा हूं, पहले सारी क्वेरीज इकट्ठी कर लेता हूं, फिर आप लोगों के लिए मैं जो हूं वो, अ, वीडियो बनाता हूं। कौन-कौन ब्रांच एलिजिबल है बेटा? मैंने बताया आपको Mechanical, सिविल, इलेक्ट्रिकल आपकी एलिजिबल है। इसके अलावा प्रोडक्शन के बच्चे भी, अ, फॉर्म भर सकते हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स एलिजिबल नहीं है, नहीं बेटा, वो बहुत ही, वो बिल्कुल डिफरेंट ब्रांच है, इलेक्ट्रॉनिक्स एलिजिबल नहीं है। सर डिप्लोमा इस ईयर ही पास आउट हुआ है, जो पास आउट हुआ है वो फॉर्म भर सकता है। देखिए सितंबर तक, इस साल के सितंबर तक जिस जिसका रिजल्ट फाइनल आ रहा है, जिसकी प्रोविजनल डिग्री सर्टिफिकेट बन जाएगा। एक बच्चे ने यह भी पूछा था कि सर क्या प्रोविजनल डिग्री सर्टिफिकेट पे या डिप्लोमा सर्टिफिकेट पे हम फॉर्म भर सकते हैं? बिल्कुल भर सकते हैं, आप अपनी प्रोविजनल भी दिखा सकते हैं, कोई समस्या नहीं, क्योंकि आप पास आउट हो चुके हैं। कार्बन मटेरियल में <laughs> डार्क हॉर्स एक क्वेश्चन भी पूछ रहे हैं, वैकेंसी कितनी है SSC JE की? बेटा वैकेंसी टेंटेटिव जल्दी अपडेट करेगी ssc. वैसे मैंने आपको बताया, अनुमान है मेरा एक 1200 से 1500 के बीच वैकेंसी रहनी चाहिए, 1200 से कम भी रह सकती है, 1500 से ज्यादा भी जा सकती है। ऐसा कोई मैं वो तो हूँ नहीं बेटा अंतर्यामी जो बता दूँ, बट स्टिल गलत इंफॉर्मेशन पास नहीं करूँगा, एक अनुमान मैं अपना बता रहा हूँ, बता रहा हूँ। कार्बन मटेरियल में हार्डनेस के साथ ट्रांसफर स्ट्रेंथ भी इंक्रीज होती है, प्लीज क्लियर माई डाउट। अरे बेटा यहाँ ठीक है बेटा ट्रांसफर स्ट्रेंथ किसे कहते हैं, इसकी डेफिनेशन आज आप सर्च कीजिए, आपको पता चल जाएगा कि क्यों इंक्रीज होती है। हार्डनेस के साथ ट्रांसफर स्ट्रेंथ का क्या रिलेशन आपको पता चल जाएगा। ठीक है, डार्क, डार्क हॉर्स नाम तो बड़ा जबरदस्त लिखा है। ठीक है, तो I hope मैं आपकी सारी क्वेरीज ले चुका हूँ। चलिए अब ज्यादा समय नहीं लूँगा आपका, मिलते हैं अपने नेक्स्ट सेशन में और इंफॉर्मेशन के साथ। ठीक है बेटा गुफ-, गुफरान, जो भी आपको देखना है हमारे चैनल पे क्या-क्या होता है डेली आप देखते रहिए, क्या-क्या हो रहा है, एक दिन में कौन-कौन सी वीडियो डल रही है ये देख लीजिए, आपको पता चल जाएगा। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट सेशन में मिलेंगे, तब तक के लिए thank you very much, all the best, जय हिंद, जय भारत।